दोस्तों पस्चिम बंगाल की न्यू जल्पाई गुडी में एक बार फिर भीसन रेल हाथसे ने लोगों का दिल दहला दिया है। पूरी जिम्मेदारी खुद लेने वाले हैं क्योंकि ये छाटवा ऐसा हाथसा है जिसमें दो प्रेनों के आपस में टकरा जाने के बाद निर्दोस लोगों की जाने गई हैं। 1999 को गैसल असम में हुई रेल दुर घटना जिसमें 285 लोगों की मृत्यू हो गई थी। इस घटना के बाद उन्होंने नहतिक जिम्मेदारी लेते हुए अपने पद से इस्तिफा दे दिया। लेकिन दोस्तों ऐसा दो ट्रेनों की कोलीजन में 200 से जादा लोगों की मृत्यू का ऐसा मामला ये मोधी सरकार के रेल मंत्री के कारिकाल में पहला नहीं है। लगभग आधे दर्जन के करीब ऐसे मामले हैं लेकिन अभी तक रेल मंत्री की तरप से कोई इस्तिफा नहीं है। फिलहाल आपको बदा दे कि इस रेल हाथसे में अभी तक 5 लोगों की जान जा चुकी। इस लोग घायल हैं, मरने वालों की संख्या अभी बढ़ सकती है। इस पर अभी तक अस्विनी बैसनों ने जो प्रतिक्रिया दी है वो उन्होंने कहा है कि दुर्भाग के वस NFR जोन में जो ट्रेन की दुर्गटना हुई है। Rescue अभियान तेजी से चल रहा है, Railway NDRF और HDRF बहुत ही तीजगती से काम कर रहे हैं। Senior officials साइट पर पहुँच गये हैं और घाय लोगों को अस्पताल में पहुचाया जा रहा है। लेकिं दोस्तों बड़ा सवाल है कि इस हादसे की जिम्मेदारी कौन लेने वाला है। प्रधान मंत्री इस हादसे की जिम्मेदारी लेंगे जो अलग-अलग ट्रेनों की फिल जंक्सोनों का उधगाटन करने के लिए हरी जंडी दिखाते हैं। पिर कहने मात्र के रेल मंत्री अस्विनी बैशनों की जान जब दो ट्रेनों के टकराव से जाती है। अपने जिम्मेदारी स्विकार करने वाले हैं, क्या इस्तीफा देने वाले हैं या फिर बस यूँ ही चलता रहेगा जैसा अभी तक चल रहा। आपको बदा दे, पिछले एक साल के अंदर अस्विनी बैशनों के नेत्रित में साथ से आठ ऐसी घटनाएं हो चुकी हैं। लोग की जान गई है, जान माल का भीसर नुकसान हुआ है, बाला सोर की ट्रेन हाथ से की घटना अभी हर किसी को याद है। लगभग 300 लोगों की जान उसमें गई थी। और ये सारी घटनाएं पिछले एक साल के भीतर की हैं। लेकिन आपको बता दे, सिर्फ एक और अकेली घटना में नितिश कुमार ने रेल मंत्री नितिश कुमार को इस तरीके से हताहत किया था कि उन्होंने पहली और अकेली घटना में 300 लोगों की मृत्यू होने के बाद हैं ये देखने वाली बात हो